सिंग्रोली चिले के सीमावर्ती शेतर शक्तिनगर खड़िया में दिल दहला देने वाली घटा सामने आई है एक युवक ने अपनी पत्नी और मा की बेरहमी से हत्या कर दी है और मौके से फरार हो गया है पुलिस मामले की छानवीर में जुट गई है आज दोपर के समय सोन भित्र शक्तिनगर खड़िया निवासी आरोपी सदाम हुस्यान अपने घर का दर्वाजा अंदर से बंद कर हाथ में तलवार लेकर अपनी पत्नी और मा को मार कर मौत के घार उदार दिया उसकी बाद आरोपी ने अपनी बेहन को मारना चाहा जहां से उसकी छोटी बेहन घर के छट से कूट कर बाहर निकल गए और शोष राबक करने पर आसपास के लोग इकटा हो गए जहां घटना के बारे में सभी को पताया जिसके बाद सभी लोग आरोपी सदाम हुसयन के घर का दराजा तोड़ने लगे तो आरोपी सदाम घर के उपर से खूट कर मौके से फरार हो गया वहीं घटना के सूचना पर मौके पर पुलिस मौची और जयान सो जुट गए फिलाल इस घटना को लेकर लोगों में दैशक का माहौल है और परिजनों का रोरोकर बुरा हाल है फिलाल पुलिस आरोपी की खोर्ष में जुट गई है और इस घटना को लेकर इलागे के लोग दैशक में है और लोगों को ये विश्वास नहीं हो पा रहा है कि एक बेटा अपनी पत्नी और मा की हत्या कैसे कर सकता है कर फोने टो फोले तो भग तो अ कि अर्वी जो है है और चुप घटना घट सकी थी पहले ही कि उसी समय मारा यहां यहां पहले से मारों के अंदर में अंदर हो कोई नहीं यह था बलगाया ऑछ हो और प्олिया अश्युक्त है उसे जो ने बोल लाता है अल्वा नहीं को अपने माता को अपनी को अपनी तो लोगो अच्छ अमधात अपने रुदू बे वे ये सारे स्नीव सिंगराली मद्रदेश